The Early Man Chapter 5 Now children, we start new chapter Okay Early man did not have an idea about time He kept no record of birth or holiday Early man के पास कोई idea नहीं था time का कि समय कितना हो रहा है जैसे अभी हमारे पर घड़ी है तो हम अंदाजा लगा लेते हैं कि हाँ इतना time हो रहा है लेकिन उस समय Early Man के पास यह चीज नहीं था उसके पास उसके birth का कोई record नहीं था record रखने का नहीं था कि मेरा जन दिल कब है यह सारी कुछ नहीं थी नहीं उस समय उनके लिए कोई holidays था He did not know about day or week or even years but he kept a track of the season he knew that spring follow winter लेकिन वो season को trap करते थे वो जानते थे कि कब सरद्रित हुआएगी कब गर्मी का दिन आएगा The ancient man moved from place to place in search of food and water एक जगे से दुसर जगे क्यों जाते थे हुआ आतमी एक जगे से दुसर जगे वो खाने की तलास में और पानी की तलास में जाते थे He ate flesh of animal, fruits, nut, leaves and roots of the plant वो लोग इन सारे चीजों को खाया करते थे He used stone for hunting, fishing and digging roots of plants वो stone tools का use करते थे आपको ये side में दिख रहे है न निचे में stone tools हुए Asian man के ये tools थे उस समय इसी से वो जो भी digging का काम करना था fishing का काम करना था इसी से वो गया करते थे Slowly we improve the stone tools by giving them shape and polish धे धे उनके tools का विकास हुआ और वो उसको shape देने लगे अकार देने लगे और उसको धारदार बनाने लगे sharpness उसका तेज करने लगे और polish करने लगे He also start using tools made of bones and ivory His most useful tools was the spear He threw it from a distance with a force to kill animal अब वो देरे देरे विकास होते होते bones का भी हथियार बनने लगे ivory के भी हथियार बनने लगे और उसके अंदर stick लगाते थे जिससे कि वो दूर से भी किसी जानवर पे throw करके उसको मार सकते थे उसका सिकार कर सकते थे fire was the biggest discovery of the ancient man सबसे पहला discover early man ने fire कर किया the fire gave him the warm save him from cold and wild animal और जो fire था उनको ठंड के दिनों में आग जिलाते थे तो ठंड नहीं लगते थी रात के समय सुने के समय आग जिला के रख देते थे जिसी कोई जंगली जान और उनके नस्दीक नहीं आता था after the discovery of fire he start cooking his food to make it soft and tasty और fire का विश्कार होने के बाद उनका food जो बना वो भी बहुत tasty बनता था अब उसका जो लाइफ था चेंज हो गया वो हंटर से food gatherer हो गया था वो food को collect करना सुरू कर दिया था collect करके आगे के समय के लिए रखना सुरू कर दिया था he become a food producer और उसके बाद वो food producer हो गया इसमें कहीं पे beach डाल करके खेती करना सुरू कर दिया now he did not have to wonder from one place to another he start leading a settled life close to the land where he where he grew grains अब उन जगों पर रहना सुरू कर दिया उसने जहां पर उसने खेती की थी तो settled एक जगे रहके जीवन मैतित करना सुरू कर दिया the earliest settlement were close to river to fulfill his requirement of water for drinking irrigation and transportation और सुरुवात में लोग नदियों के किनारे रहते थे जहां से उनको नाउ से एक जगे सुझे सुझे के आना जाना भी कर सकते थे और खेतों के लिए पानी भी मिल जाता था और साथ में पीने के लिए भी पानी मिल जाता था इस seltr changed from caves and tree to tart hearts अब उनका जो seltr था वो बदल गया था अब वो जो प्री में रहना सुरू कर दिया था वोने caves को छोड़ दिया था नदी के किनारी तो पहाड़ है नहीं तो इसके कारण उन लोगों ने अब caves में रहना छोड़ दिया अब भगवान से भी डरना लगा था वो जब बारिश होती थी यदि धूप दुबा करता था यदि बिजली चमकती थी तब उसको लगता था कोई एक प्राकृतिक सकती है जो इन सब चीजों का संचालन कर रही है इन सब चीजोง को चला रही है तब वो भगवान की भी बुजा करने लग गया अब वो एक जगे पर रोग करके अपने फ़सल का तीयार होने का इन्तजार करने लग गया अब जो सेटल एक जगे रहता था तो उसको पहुँ सारा समय मिलता था तो उसके साथ वो दूसरी अक्टिविटीज करना सुरू कर दिया अब अच्छे टूस मिलना सुरू कर दिया आपने जीवन को अराम दायक बनाने के लिए उसने मनुष्य ने बहुत सारी चीजों का विश्कार किया ने ठास आपने घुरल व्क उन्वाई बन टूस कर स का लेड़ु Receल बंद इंस वाघ अन्यलwarant प्रफस कर दोन अडर से लर्य toujours a Right CC